हेलो गाइस वैलकम बैक टू मैं चनल गाइस थैंक्यू सो मच आप इतने पैर पैरे कवेंट्स करते हैं काफी लोगों के बाल जो है नेचरल तरीके से ब्लैक हो गए है ट्रिटों कहने किला में गालों को कजिदे बहुंते हैं प्रशलिया करसिक तक जादा व्मर के नियू ऑंकि दिर को जादा उमर मेश को कऴलाु करते हैं तो चलिए रेमडी की तरह बढ़ते हैं तो फ्रेंड्स दिखेगा सबसे पहले हमें जो है इस तरीके से एक पटेटो एक आलू ले लेना है उसका जो है आपको थोड़ा मोटा सा चिलका उतार लेना है तो चलिए का पहले मैं इसे वाश कर लेती हूं अच्छे से आपको वाश चुआ आलू होना चाहिए दुलावा आलू होना चाहिए उसके चलके आपको ले लेने हैं तो फ्रेंड्स दिखेगा मैंने इस तरीके से आलू का चलका उता लिया है काफी थोड़ा मोटा सा उतार रहे देखेगा अब देखेगा हमने जो है सेकंड में अलोवेरा को भी अगर आपके बालो में बहुत जादा डैमेज नैस है आपके बाल जो है फिजी है बहुत जादा तो तीन जो है अलोवेरा जैल की ले सकते है मैंने एक ली थी इस तरीके से अब जो है हमें इसे मैशर से मैश कर लेना है पहले तरीके से आप जो है हलका सा मैश कर लीजी पॉडर इस तरीके से यह देखेगा यह पिसावा है आप चाहें तो इस तरीके से इस तरीके से मैं इसमें डाल दूगी अभी जो है मैं इस पहले ड्राइफ उम में इस तरीके से चला दूगी एक से दो मिनट फिर हम इसमें पानी एड़ करते हैं और यह बहुत जादा काम करते हैं बहुत जादा कैल्शिम इसमें पाया जाता है काले तिल अगर आप डाइट में भी सामिल करते हैं जैसे कि मैंने डाइट प्लैन बता रख फोलो नहीं करते हैं तो प्लीज डाइट फोलो ज़रूर से किया करें ताकि अंदर से रिग्रो हैर ब्लैक आना आपका स्टार्ट हो जाए तो तिल तो आपको जो है काले तिल आप जरू खाईए आपके काले तिल खाने से आपके बाल हमेशा के लिए काले हो जाएंगे यह देखेगा फ्रेंट इस तरीके से आप चले पानी आड़ करते हैं इसक अंदर ग्लास के करी पानी आड़ करूंगी पकाना है यह देखेगा इस तरीके से कुछ इस तरीके का हो गया और यह आप ग्लास से भी कम रहे गया है अब आपको इसे क्या करना है एक दिन के लिए आपको जो है इस कडाई में ही आपको ओवन नाइट तक छोड़ देना है तो चलीगा पहले तो मैं आपको ऐसी ही दिखा शरीम छाल जो जोत आप है तरीके से से स्ट्रेंड ओट करनसरा है आपको जो है ने एक से तरीके का बनकर डरिया हुआ ह। Linda यह ज़ए भी धनारमे को काल ड़िका बहुत ज़्यादा बैनीफिशल है आपको जो कामेर के लोग उता है उए sel brauch का तयु आपको ब पहने से तीन चार घंटे पहला आप इसे लगाई या ओवनाइट भी आप रख सकते हैं इस प्रेय के तौर पर भी आप अपनी जड़ों में कर सकते हैं यह जो है आपके बालों को फिर से काला कर देगा इतनी जादा बैनिफिशल है यह अब देखे कर जाद उमर के लिए बता आपको इसे मिक्स कर देना अब आपको इस में डाना है एक नीबू 15 मिनट के बाद नीबू डालकर यह 15 मिनट के बाद जिन लोगों के भी समस्या होती है वो जो है बजार वाली डाई लगाते हैं उनके बालों में नेशुरल रेमेडी नहीं चड़ती हैं वो इस तरीके से जो लोग भी नेशुरल रेमेडी लगाते हैं उनके तो एक बार में ही जो है है में कलर आजाता है अच्छे से और जो लोग भी मार्केट की केमिकल डाई से जिन्हों ने परेमालों को डैमेज कर लिया पूरी तरीके से तो उनके बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती कि उनके जाई तो कोई रेमेड्य चरती ही नहीं है तो आपको इस तरीक से कलेना है लगाने से फंद्रा मिनट पहले आपको जो है Fang Fang को डालना है 19 पहले और 10 लियर आदा लेमन से ल्क लामन से अच्र लीं में यह अच्छिछारे टोरी दीनिकस करत करता है य् सुछिविव इसे आप के बाल जो है काले हो चुके हैं पूरी तरीके से इसे आपको वीक में दो बाल लगाईए आए होब आपको रेमडी अच्छी लग रही होगी तो जादे स्यादे लोगों में शेयर कर दे ठाएंगे सो मच पर विवाद